सो हे गाइस कैस्व यार आप सभी लोग आज का यह वाला वीडियो यार आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा कमाल का होने वाला विकॉस गाइस राउंड यार 6 का आज आखरी दिन है और किस तरीके से आप राउंड 6 को जीत सकते हो साथी गाइस आगे जो आपका सफर है PK7, PK8, PK9 या फिर PK10 का उसको आप बड़े ही आसानी से कैसे कर सकते हो आज किस वाली वीडियो में बात करने वाले बहुत जादा इंपोर्टेंट होने वाला है यार यह वीडियो विकॉस एक-एक स्टेप करके मैं आपको सारा कुछ अब बताने वाला हूँ विकॉस गाइस लास्ट का 3-4 राउंड मतलब इसके बाद बस आपके पास 4 राउंड रहता है तो किस तरीके से इस राउंड को खेलना है कि आगे अपना दिक्कत ना हो सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ तो सबसे पहले लगा इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यार विकॉस आपका भाई आपके लिए ऐसे वीडियो लाता रहता है अब गाइस सबसे पहले मैं आपको एक चीज किलियर कर दूँ अब गाइस आप में से काफी लोगों का 500 पॉइंट हो गया होगा मेभी अगर 30-30 करके भी हुआ होगा तो 500 पॉइंट हो गया होगा जीन लोगों का नहीं हुआ है तो कुछ लोग भाई 120 से ज़्यादा पे लटके होंगे लाइक 120-130 के बीच में अब सबसे पहले तो देख लेना गाइस कि अगर PK6, PK7, PK8 या फिर PK9 या फिर PK10 या फिर जो भी आप करना चाहते हो उतने के लिए आपको पॉइंट कितना चाहिए अब गाइस यहाँ पे अगर आप सोच लो कि अगर 300 पॉइंट आपको करना है लाइक PK8 करना है तो 1500 पॉइंट ही अभी आपको चाहिए अब 1500 पॉइंट ऐसे मैं चाहिए तो 1500 पॉइंट नर्मली 30-30 पॉइंट ही लेकि आप कर सकते हो जो कि आपको 15,000-15,000 पॉइंट करना है और आपको बड़े ही आसानी से यहाँ पे 1500 पॉइंट मिल जाएगा हर बेटल जीतने के बाद लेकिन गाइस वहीं पे अगर आपको जादा पॉइंट चाहिए तो आपको 14,000-15,000 पॉइंट करना पड़ेगा 14,000-15,000 के बीच में करना पड़ेगा मतलब लाखों का बेटल आपको खेलना पड़ेगा जो कि अभी खेलने का सही टाइम है अब सही टाइम इसलिए मैं बोल रहा हूँगा इस क्योंकि अगर लाश्ट के 2-3 राउंड के लिए आप भाई एकदम बहुत जादा पॉइंट छोड़ देते हो तो ऐसा तो नहीं है कि हवा में बरस के पॉप्लेरिटी आएगा और आपको पॉइंट मिल जाएगा पॉइंट आपको चाहिए ही होंगे तो अभी से आप शुरुआत कर दो क्योंकि 5 राउंड बहुत है यार 5 राउंड में अगर आप अच्छे से मेहनत करो तो 200 पॉइंट तक आप ले सकते हो और 200 से जादा भी ले सकते हो लेकिन आपको अच्छे से बेटल खेलना आना चाह ही है और पॉइंट टेबल मैं यहां पर मेंशन कर दूँगा जीसी साब से आप देख सकते हो तो यहां पर मैं आपको बता दूँगा एक लाग 14,000 से एक लाग की सजार तक का बेटल खेलते हो तो 26 पॉइंट आपको मिलेगा अगर इतना पर अपोनेंट भाई 10 पॉइंट करता है तो उसका 10 पॉइंट मिलेगा टोटल यार आपको 26 पॉइंट मिलने वाला है और यहां से अगर आप हेलिकोप्टर यूज करते हो जिसका की भाई वैल्यू होता है एक लाग 25,000 तो यहां पर आप दूसरे कैटेगरी में आ जाओगे जो कि यह एक लाग 12,000 से दो ला लाग 60,000 आप कर लेते हो जहां तक कि यार अगर आप अच्छा रैंग पे हासिल करना चाहते हो लाग 25,000 तो इतना तो करना ही होगा मेरे भाई सही है तो दो लाग 60,000 से चार लाग 80,000 जो कि नॉर्मली आप कर सकते हो तो इतना तक अगर आप कर लेते हो तो 32 पॉइंट मिल लेता है तो भाई साब यहां पे आपको टोटल 44 पॉइंट मिल जाएगा विकॉज अपोनेंट का 12 पॉइंट आपको मिलने वाला है तो इस तरीके से आप स्टैटेजी बना सकते हो और इस तरीके से आप पॉइंट अपना इंक्रीज कर सकते हो अब ज्यादा तो लोग आपको आगे रहना ठीक है सही है इतना तो आपको पता है आगे रहना या पीछे रहना पीछे रहना तो ठीक ठाक पीछे रहो लेकिन अब आप ऐसा लेवल पे आ चुके हो ना लैक मतलब अगर आप भाई अपोनेंट नहीं बढ़ा रहा है तो किस तरीके से आप उसको पु तो जीसी साब से आपको पोपलैरिटी चाहिए नगाईस, 10,000 बढ़ाओ, 5,000 बढ़ाओ, पहले दिन फिर सरे दिन, 10,000 बढ़ाओ पहले दिन, 10,000-5000 रिशगर करके। या फिर 15,000 से उपर भाई अब आप एक ही बार नहीं बढ़ाओगे बिल्कुल 0 तो वो भी स्थिर से बैठा रहेगा इसलिए थोड़ा थोड़ा ना कराईस करके बढ़ाते रहो और ऐसे जब बढ़ाते रहोगे अपोनेंट भी बढ़ाएगा तब जाके आपका रैंक आपका अच्छा आएगा और आपको अच्छे पॉइंट्स मिलेंगे अब यार इतना चीज ध्यान में देने के बाद एक और जो चीज आपको अच्छे तरीके से सोच और समझ लेना आएगा इस काफी लोग गलती ये करते कि भाई उनके पास होता है दो अलग-अलग तरीके का अब गाइस यहां पे लवर ब्लेसिंग वाला जैसे आप देख सकते हो मेरे पास ये तीन है पहला वाइट वाला और ये ब्लैक वाला छे है अब गाइस यहां पे अगर आपको पंदरा बीस जार पॉपलारिटी चाहिए तो ऐसा नहीं है कि आपको ये भी तीन भेज दे ये भी तीन भेज दे तो भाई ऐसे में आपका दस सकेंड टाइम लगेगा आप नॉर्मली करके देख सकते हो चेक करके कितना देर लगता है भेजने में तो आपको कुछ ऐसा पॉपलारिटी जुगार करना है जैसे गाइस अगर मेरे को यहां पे दस जार पॉपलारिटी चाह भाई अगर अपोनेंट कर दें 75,000, 70,000 तो भाई मेरे पास हेलिकोप्टर है एक सकेंड के अंदर मैं हेलिकोप्टर भेज सकता हूँ तो आपको हमेसा एक भाई बना के रखना है ठीक है एक पूरा का पूरा क्रियेट करके रखना है कि इतने के बीच में आएगा अगर उसक तो इस तरीके से बना के जैसे की देख सकते हैं, मेरे पास हर तरीके का है, अगर मैं यहाँ पर यह 6 है, इसको बढ़ाना चाहूँ तो मैं क्या करूँगा, इस लबर ब्लेसिंग के अंदर मेरे पास कार्ड बढ़ा हुआ, यहाँ पर मैं जाओंगा, और एक सकिन मैं आपको द करके की देखते हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो आप से बस एकी मिरे बहाई यहाँ इस यहाँ पर मेरे पास आपने 6 झेखा, अब अगर मेरे कोई जादा पूपिलरिटी का जरूरत है तो यहाँ से मैं 10-10 करके यहाँ से पर्चेस कर सकता हूँ और भाई वह महाँ पर 12 हो जागा, इस तरीके से 24 करके 24,000 में भेज सकता हूँ, तो इस तरीके से ना गा, इस एक पूरा का पूरा आप रेडी करके रखो, की मेरे को अगर 10,000 से 15,000 पुर्टि चाहिए तो ये बाला पुप्लैरिटी में भेजूँगा, अगर 20,000 पुप्लैरिटी चाहिए तो मुझे पूरा बिस्वास है आप अच्छे से rank हासिल कर सकते हैं पीके 7, 8, 9, 10 आप गाईस आपका rank क्या चल रहा और कौन से level पर आप जाना चाते हो भाई ये comment करके जरूर बताना भाई मैं भी तो जानू कि मेरे भाई भाई लोग कि कौन से level पर जाना चाते हैं तो जरूर बताना भाई आपका battle की इस तरीके का चल रहा है ये भी comment में बता सकते हो साथ ही कुछ दिक्कत पर एसानी हो तो ये भी आप मेरे से पूछ सकते हो नीचे तो अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप Instagram पे भी आ सकते हो तो भाई लिंक आपको description में मिल जागा तो प्रेश फिल्लाल के वीडियो में इतना ही I hope यार कि आपको समझ में आ गया होगा जो कि मैंने आपको समझाने का try किया अब भाई मेरे हिसाब से जितना कुछ समझाया जा सकता था उतना मैंने आपको समझा दिया अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को आप